Hello दोस्तों, मैं अंजलि स्वागत करती हूं आपका क्लास टाइम यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, काफ़ी समय से आप R P S C second grade Sanskrit department वरिष्ठ अध्यापक भर्ती के सिलेबस का इंतजार कर रहे थे और मेरे पास बहुत से कमेंट भी आए थे कि ma'am please R P S C Sanskrit department वरिष्ठ अध्यापक का सिलेबस बता दीजिए, पुराना वाला ही बता दीजिए। तो खुशी की बात यह है कि आपका इंतजार अब खत्म हो गया है। फॉर your kind information मैं आपको बता दूं कि R P S C ने सत्रह जून दो हज़ार बाईस को ये सिलेबस जारी कर दिया है। ये देखिए यहाँ पर सत्रह जून दो हज़ार बाईस को R P S C ने इसका जो सिलेबस है अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया है। ये देखिए R P S C की ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर इनका सिलेबस जारी किया जा चुका है। तो दोस्तों R P S C second grade Sanskrit department वरिष्ठ अध्यापक भर्ती दो हज़ार बाईस के जो ऑनलाइन आवेदन है वो तेईस मई से स्टार्ट हो चुके थे और तेईस जून तक इसके आवेदन मांगे गए हैं। तो अगर आप एलिजिबल हैं और आपने आवेदन नहीं किया है तो जल्दी से आवेदन कर दीजिए। और सबसे अच्छी बात यह है इसमें कि जो इसकी पदों की संख्या थी वो पहले चार सौ सत्रह थी, लेकिन आयोग ने बढ़ाकर अब इनकी पदों की संख्या पाँच सौ अड़तीस कर दी है। और बात की जाए इसकी एग्जाम डेट की तो दोस्तों जनवरी दो हज़ार तेईस के सेकेंड वीक में इसका एग्जाम होना संभावित है। तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों कि आपको बहुत टाइम मिल जाएगा स्टडी करने के लिए। तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि इसके जो सभी सब्जेक्ट है जैसे कि Sanskrit, science, maths, Hindi, English, social science, इन सभी का जो सिलेबस है डिटेल में मैं आपको बताऊंगी। तो जिस भी सब्जेक्ट का आपको सिलेबस चाहिए इजीली आप उस सब्जेक्ट का सिलेबस देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप क्लास टाइम पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, पास में ही बेल आइकन है उसे प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि भर्तियों से रिलेटेड सभी अपडेट आपको मिल सके। तो दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पर R P S C के द्वारा जो ये सिलेबस है फर्स्ट पेपर का सीनियर टीचर संस्कृत एजुकेशन का जारी किया गया है। देखिए यहाँ पर geographical, historical, cultural and general knowledge of Rajasthan से रिलेटेड इसमें क्वेश्चन आने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर ancient culture and civilization of Rajasthan, Kalibangan, Ahar, Ganeshwar, Bairat, मतलब कि जो कालीबंगा है, आहाड़ है, गणेश्वर और बैराट, जो भी प्राचीन सभ्यताएं हैं इनसे आपके क्वेश्चन बनेंगे। इसके अलावा history of Rajasthan from eighth to eighteen century, यानी कि जो इतिहास है राजस्थान का आठवीं से अठारहवीं शताब्दी शताब्दी तक आपका जो इतिहास है वो पूछा जाएगा। ये देखिए यहाँ पर इसमें भी टॉपिक दे रखे हैं। इसके अलावा बात करते हैं history of freedom struggle in Rajasthan, जो भी स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित टॉपिक है वो आपसे इसमें पूछे जाएंगे राजस्थान के। ये देखिए सारे टॉपिक इसमें दे रखे हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं दोस्तों इंटीग्रेशन ऑफ राजस्थान से संबंधित आपके क्वेश्चन आएंगे। सोसाइटी एंड रिलीजन, समाज और धर्म से संबंधित आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं इसमें। ये देखिए सारे टॉपिक हैं इसमें समाज और धर्म से संबंधित। इसके अलावा political and administrative system of Rajasthan, यानी कि राजनीति और प्रशासनिक सिस्टम राजस्थान का आपसे पूछा जाएगा। ये देखिए इसमें सारे टॉपिक आपके बताए गए हैं, ये सारे टॉपिक आपको करके चलने हैं। इसके अलावा करंट अफेयर ऑफ राजस्थान, यहाँ पर आपकी जो राजस्थान की करंट अफेयर है वो आपसे पूछी जाएगी। ये देखिए यहाँ पर इसके इससे रिलेटेड इसमें सारे टॉपिक्स दे रखे हैं। इसके अलावा general knowledge of world and India, यानी कि आपसे जनरल नॉलेज पूछी जाएगी वर्ल्ड और इंडिया की। इसके अलावा इंडिया इंडियन इकोनॉमी से आपके क्वेश्चन आएंगे, यानी कि जो इंडिया की अर्थव्यवस्था है उससे संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहने वाले हैं। ये देखिए सारे टॉपिक हैं। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पर Indian constitution, political system and foreign policy. दोस्तों जो भारत का संविधान है उससे संबंधित आपके इसमें टॉपिक आएंगे, पॉलिटिकल सिस्टम से संबंधित आएंगे यानी कि राजनीतिक सिस्टम से संबंधित आएंगे, और फॉरेन पॉलिसी यानी कि विदेश नीति से संबंधित आपके इसमें क्वेश्चन बनने वाले हैं और ये सारे टॉपिक उसमें रहने वाले हैं। इसके अलावा बात करते हैं एजुकेशनल साइकोलॉजी। ये देखिए एजुकेशनल साइकोलॉजी से संबंधित ये सारे टॉपिक आपके इसमें दे रखे हैं, ये सारे टॉपिक इसमें रहने वाले हैं। ये देखिए यहाँ पर ये सारे टॉपिक आएंगे आपके। इसके अलावा बात करते हैं इसमें जो एग्जाम पैटर्न है वो क्या रहने वाला है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका जो ये पेपर है वो होगा टोटल दो सौ मार्क्स का और इसमें आपको टाइम मिलेगा टू आवर्स का, मतलब कि दो घंटे आपको इसमें मिलेंगे और इसमें हंड्रेड क्वेश्चन होंगे मल्टीपल चॉइस के। इसके बाद बात करते हैं जो इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाली है और ये जो पेपर है वो कौन कौन से सब्जेक्ट कितने कितने मार्क्स के होंगे। देखिए यहाँ पर दे रखा है geographical, historical, culture and general knowledge of Rajasthan इसमें अस्सी मार्क्स की रहेगी। करंट अफेयर ऑफ राजस्थान इसमें बीस मार्क्स की रहेगी। General knowledge of Rajasthan world and India आपकी इसमें साठ मार्क्स की रहेगी। Sorry general knowledge of world and India आपकी इसमें साठ मार्क्स की रहेगी और एजुकेशनल साइकोलॉजी आपकी इसमें चालीस मार्क्स की रहेगी। ऐसे करके टोटल दो सौ मार्क्स का आपका पेपर होगा। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर पेपर सेकंड की। तो देखिए यहाँ पर पेपर सेकंड में हिंदी आपका रहेगा। तो दोस्तों इसमें क्या क्या टॉपिक रहने वाले हैं वो सभी मैं आपको बताकर चलूँगी, लेकिन मैं आपको डिटेल में नहीं बता पाऊंगी क्योंकि मैं आपको सारे सब्जेक्ट का सिलेबस बताने वाली हूँ। तो अगर सारे सब्जेक्ट मैं आपको डिटेल में बताऊंगी तो वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगा। तो आपको अगर इसका सिलेबस चाहिए तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर वीडियो पॉज करके देख सकते हैं, या फिर मैं इसकी लिंक आपको टेलीग्राम में दे दूंगी, तो हमारा टेलीग्राम आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको इसकी पी डी एफ मिल जाएगी। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों हिंदी में यहाँ पर माध्यमिक व उच्च माध्यमिक स्तर का इसमें टॉपिक रहने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर ये सारे टॉपिक्स इसमें दे रखे हैं, देख सकते हैं आप। इसके अलावा खंड मतलब पार्ट सेकंड में इसका देखिए स्नातक स्तर के आपके इसमें सारे टॉपिक्स रहने वाले हैं। ये देखिए शब्द शक्तियों के भेद व उदाहरण, ये देखिए इसमें ये सारे टॉपिक इसमें दिए गए हैं, देख सकते हैं आप।
इसके बाद ये देखिए द खंड द में देखिए यहाँ पर ये सारे टॉपिक्स इसमें दे रखे हैं। इसके बाद पार्ट थर्ड में देखिए यहाँ पर पार्ट थर्ड में आपके हिंदी शिक्षण एवं शिक्षण विधियाँ, ये देखिए ये सारे टॉपिक्स इसमें आपके दिए गए हैं। तो दोस्तों पेपर सेकंड का भी यहाँ पर देखिए पेपर पैटर्न देख लेते हैं हम, एग्जाम पैटर्न इसमें क्या रहने वाला है। तो देखिए यहाँ पर थ्री हंड्रेड मार्क्स का ये टोटल पेपर होगा। इसमें आपको ढाई घंटे का समय मिलेगा और वन फिफ्टी इसमें आपके क्वेश्चन रहेंगे मल्टीपल चॉइस के, और इसमें भी आपकी वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। तो देखिए सब्जेक्ट वाइज मार्क्स डिवाइड कर रखे हैं। देखिए यहाँ पर knowledge of secondary and senior secondary standard about relevant subject matter one eighty marks के यहाँ रहेंगे। Knowledge of graduation standard about relevant subject matter यहाँ पर आपके अस्सी मार्क्स के रहेंगे और ये teaching method of relevant subject आपके चालीस मार्क्स के रहेगा। ऐसे करके टोटल जो एग्जाम है वो आपका तीन सौ मार्क्स का रहने वाला है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों पेपर सेकंड में ही हम इंग्लिश का सिलेबस देख लेते हैं। यहाँ इंग्लिश का सिलेबस भी पूरा डिटेल में दे रखा है। ये देखिए यहाँ पर पार्ट फर्स्ट में secondary and senior secondary standard का ये दे रखा है। ग्रामर एंड यूजेस, ये देखिए यहाँ पर ग्रामर के सारे सब्जेक्ट दे रखे हैं, देख सकते हैं आप। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर पॉज करके आप देख लीजिए अच्छी तरह से। ये देखिए यहाँ पर ये सारे टॉपिक्स इसमें दे रखे हैं। पार्ट सेकंड में देखिए, पार्ट सेकंड में ग्रामर यूजेस एंड लिटरेचर से संबंधित इसमें देखिए टॉपिक दे रखे हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे टॉपिक्स हैं। यहाँ पर इनको नंबरिंग भी किया गया है। ये देखिए आप इजीली इसमें देख सकते हैं। ये देखिए ये सारे टॉपिक्स है ग्रामर के। इसमें पार्ट थर्ड दे रखा है। देखिए दोस्तों पार्ट थर्ड में टीचिंग मेथड, ग्रामर में ये सारे दे रखे हैं। देखो टीचिंग मेथड में ये सारे टॉपिक्स आपके दे रखे हैं। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं पेपर सेकंड में मैथमेटिक्स के सिलेबस की। ये देखिए दोस्तों मैथमेटिक्स का सिलेबस है। इसमें पार्ट फर्स्ट में क्या रहने वाला है, secondary and senior secondary standard का ये पेपर रहेगा आपका पार्ट फर्स्ट में। देखिए यहाँ पर तो इसमें कौन कौन से टॉपिक आपके रहने वाले हैं। नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम में देखिए ये सारे टॉपिक आपके दे रखे हैं। इसके अलावा ज्योमेट्री, ज्योमेट्री की देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे टॉपिक्स दे रखे हैं ज्योमेट्री से संबंधित। इसके अलावा मेंसुरेशन आपका इसमें रहने वाला है। देखिए मेंसुरेशन में areas, surface areas and volume से संबंधित आपके क्वेश्चन इसमें रहने वाले हैं। एल्जेब्रा आपकी आएगी, देखिए एल्जेब्रा से संबंधित सारे टॉपिक इसमें है। ये देखिए एल्जेब्रा से संबंधित। इसके अलावा मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट से संबंधित है। देखिए यहाँ पर ये देखिए सारे टॉपिक्स है इसमें। इसके अलावा सेट्स, रिलेशंस एंड फंक्शन से संबंधित आपके इसमें प्रश्न बनने वाले हैं। ये देखिए सारे टॉपिक्स है इसमें। इसके अलावा ट्रिग्नोमेट्री से संबंधित आपके इसमें प्रश्न बनेंगे। एनालिटिकल ज्योमेट्री से संबंधित ये देखिए टू डायमेंशन से संबंधित इसमें आपके टॉपिक रहने वाले हैं। इसके अलावा देखिए दोस्तों यहाँ पर थ्री डायमेंशन से संबंधित आपके क्वेश्चन रहने वाले हैं। इसके अलावा कैलकुलस, ये देखिए यहाँ पर सारे टॉपिक इसमें दे रखे हैं इससे संबंधित। इसके अलावा वेक्टर अलजेब्रा से संबंधित इसमें आपके क्वेश्चन आएंगे। इसके अलावा स्टैटिक्स एंड प्रोबेबिलिटी से संबंधित आएंगे। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट अब बात करते हैं पार्ट सेकंड की। तो दोस्तों पार्ट सेकंड में क्या आने वाला है, स्टैंडर्ड ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड का आपका ये पेपर रहने वाला है। इसमें एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा आपकी रहने वाली है। ये देखिए यहाँ पर देख सकते हैं आप इसके सारे टॉपिक एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा के।
Then आपके रियल एनालिसिस से संबंधित आपके इसमें क्वेश्चन आएंगे। देखिए यहाँ पर रियल एनालिसिस से संबंधित, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, देखिए यहाँ पर ये सारे टॉपिक इसमें रहने वाले हैं। कैलकुलस से संबंधित आपके देखिए ये सारे टॉपिक हैं इसमें। इसके अलावा डिफरेंशियल इक्वेशन से संबंधित आपके इसमें क्वेश्चन आएंगे, वेक्टर कैलकुलस से संबंधित आएंगे, ये देखिए यहाँ पर। इसके अलावा analytical geometry of three dimension से संबंधित आपके इसमें प्रश्न बनने वाले हैं। ये देखिए सारे टॉपिक इसमें रहने वाले हैं। Then बात करते हैं इसमें स्टैटिक्स एंड डायनामाइज से संबंधित, ये देखिए सारे टॉपिक आपके इसमें रहने वाले हैं। लीनियर प्रोग्रामिंग से संबंधित ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसके अलावा numerical analysis and difference equation, ये देखिए सारे टॉपिक इसमें ये इसके रहने वाले हैं। Then बात करते हैं पार्ट थर्ड की। देखिए दोस्तों पार्ट थर्ड में टीचिंग मेथड, इसमें आपका क्या रहने वाला है, ये देखिए सारे टॉपिक इसमें आपके रहने वाले हैं। देख सकते हैं आप यहाँ पर, ये देखिए सारे टॉपिक इसमें रहने वाले हैं। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं पेपर सेकंड में संस्कृत सब्जेक्ट के सिलेबस की। तो देखिए यहाँ पर संस्कृत में क्या क्या टॉपिक रहने वाले हैं आपके। देखिए यहाँ पर पार्ट फर्स्ट में प्रवेशिका वरिष्ठोपाध्याय स्तरीय, ये देखिए इसमें सारे टॉपिक दे रखे हैं, ये नंबरिंग की गई है इसमें, ये देखिए यहाँ पर सारे टॉपिक्स इसमें दिए गए हैं। नेक्स्ट बात करते हैं पार्ट सेकंड की। तो देखिए पार्ट सेकंड में शास्त्री स्तरीय के आपके इसमें प्रश्न बनने वाले हैं। ये देखिए यहाँ पर ये सारे टॉपिक इसमें दे रखे हैं, ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे नंबरिंग की हुई है और यहाँ पर ये सारे टॉपिक आपके दिए गए हैं। ये देखिए थ्री फोर फाइव। Then बात करते हैं पार्ट थर्ड की। तो देखिए यहाँ पर शिक्षण विधि यानी कि टीचिंग मेथड से आपके देखिए यहाँ पर क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो ये देखिए यहाँ पर ये टॉपिक रहने वाले हैं आपके, ये सारे टॉपिक रहने वाले हैं इस पार्ट में, ये सारे टॉपिक आपके रहने वाले हैं। ये देखिए यहाँ पर नंबरिंग की हुई है, थ्री में ये टॉपिक, थ्री में ये सारे टॉपिक रहने वाले हैं, फोर्थ में ये रहने वाले हैं। तो ये दोस्तों सारा आपका संस्कृत का सिलेबस रहने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं पेपर सेकंड में सोशल साइंस सिलेबस की। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर सोशल साइंस का सिलेबस दे रखा है, डिटेल में देख लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप हिस्ट्री का ये सिलेबस दे रखा है। देखिए हिस्ट्री में सारे टॉपिक आपके रहने वाले हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पर हिस्ट्री के सारे टॉपिक हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं ज्योग्राफी, ज्योग्राफी के सारे टॉपिक यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा देखिए यहाँ पर इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स से संबंधित आपके जितने भी टॉपिक है ये देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा पॉलिटिकल साइंस, पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड ये जितने भी टॉपिक है ये देखिए आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएंगे। इसके अलावा सोशलॉजी से संबंधित आपके जो भी टॉपिक है ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये सारे टॉपिक आपके रहने वाले हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से संबंधित आपके इसमें ये देखिए सारे टॉपिक हैं, इससे संबंधित भी आपके प्रश्न बनने वाले हैं पेपर सेकंड में। इसके अलावा फिलोसॉफी से संबंधित देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं फिलोसॉफी से संबंधित आपके सारे टॉपिक रहने वाले हैं। तो आपको ये सभी बहुत अच्छे से करके चलना है, बहुत अच्छे से आपको तैयारी करके चलनी है। टीचिंग मेथड से संबंधित देख लेते हैं, यहाँ पर ये सारे टॉपिक टीचिंग मेथड से संबंधित आपको दे रखे हैं।
आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं दोस्तों, इसमें देखिए पेपर सेकंड में साइंस का सिलेबस क्या रहने वाला है। तो देखिए यहाँ पर साइंस का सिलेबस क्या है, यहाँ पार्ट वन में आप देख सकते हैं secondary and senior secondary standard के यहाँ पर आपके क्वेश्चन रहने वाले हैं। सेल एंड मॉलिक्यूलर से संबंधित आपके क्वेश्चन आएंगे इसमें। इसके अलावा जेनेटिक्स, टेक्सोनॉमी से संबंधित आपके इसमें क्वेश्चन आने वाले हैं। इसके अलावा इकोलॉजी एंड एनवायरमेंटल बायोलॉजी से संबंधित आपके इसमें सारे टॉपिक्स आएंगे, देख सकते हैं आप सारे टॉपिक्स इसमें दे रखे हैं। इसके अलावा बायोटेक्नोलॉजी से संबंधित आपके इसमें प्रश्न आएंगे, माइक्रोबायोलॉजी से संबंधित इसमें आपके प्रश्न आएंगे। इसके अलावा वाटर रिलेशन से संबंधित आपके इसमें टॉपिक्स रहने वाले हैं। इसके अलावा फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशन से संबंधित आपके इसमें प्रश्न रहने वाले हैं। एंजाइम से संबंधित आपके इसमें टॉपिक्स रहने वाले हैं, ये देखिए आप देख सकते हैं। प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहने वाले हैं। एनिमल डेवलपमेंट बायोलॉजी से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहेंगे। इवोल्यूशन से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहने वाले हैं। ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहने वाले हैं, ये देखिए देख सकते हैं आप यहाँ पर ह्यूमन हेल्थ से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहेंगे। एटॉमिक स्ट्रक्चर से संबंधित आपके इसमें प्रश्न रहने वाले हैं, ये देखिए यहाँ पर सारे इसमें टॉपिक्स दिए गए हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पर chemical bonding and molecular structure से संबंधित आपके इसमें सारे टॉपिक दिए गए हैं। इसके अलावा classification of elements and periodicity in properties से संबंधित आपके देखिए यहाँ पर सारे टॉपिक दिए गए हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पर ये देख सकते हैं आप, ये सारे टॉपिक इसमें दिए गए हैं। इसके अलावा इसके अलावा देखिए यहाँ पर दोस्तों रेडॉक्स रिएक्शन से संबंधित इसमें आपके प्रश्न बनेंगे। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से संबंधित आएंगे, हाइड्रो कार्बन से संबंधित ये सारे टॉपिक इसमें रहने वाले हैं। फिजिकल वर्ड एंड मेजरमेंट से संबंधित आएंगे आपके इसमें, वेक्टर से संबंधित, काइनेमेटिक्स से संबंधित इसमें आपके प्रश्न बनने वाले हैं, सारे टॉपिक्स रहने वाले हैं। इसके अलावा लॉ ऑफ मोशन से संबंधित आपके इसमें टॉपिक्स रहेंगे। वर्क एनर्जी एंड पावर से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहने वाले हैं। रोटेशनल मोशन से संबंधित ये देखिए देख सकते हैं आप यहाँ पर सारे टॉपिक। फ्रैक्शन से संबंधित आपके इसमें टॉपिक आएंगे, फ्रैक्शन। इसके अलावा ग्रेविटेशन, देखिए यहाँ पर ग्रेविटेशन से संबंधित आपके सारे टॉपिक रहेंगे। इसके अलावा प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर से संबंधित आपके इसमें क्वेश्चन आएंगे। फ्लूइड डायमेट्रिक्स से संबंधित आपके क्वेश्चन इसमें रहने वाले हैं। इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहेंगे। Ray option optics ray optics से संबंधित आपके इसमें क्वेश्चन रहेंगे। इसके अलावा देख लेते हैं पार्ट सेकंड में देखिए दोस्तों क्या क्या आपका रहने वाला है। ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड का आपका पार्ट सेकंड रहेगा, इसमें क्या टॉपिक रहेंगे। Cell and molecular molecular biology से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहेंगे। जेनेटिक्स से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहेंगे। इसके अलावा एनिमल टैक्सोनॉमी से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहने वाले हैं, देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसके अलावा रेस्पिरेंटेटिव एनिमल्स, इससे संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहने वाले हैं। टैक्सोनॉमी से संबंधित आपके इसमें क्वेश्चन रहने वाले हैं, देखिए यहाँ पर देख सकते हैं आप। इकोलॉजी एंड एनवायरमेंटल बायोलॉजी से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहने वाले हैं। बायोटेक्नोलॉजी से संबंधित आपके इसमें टॉपिक्स रहने वाले हैं। इसके अलावा ये देखिए यहाँ पर क्रिप्टो गैम से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहने वाले हैं। सीड प्लांट से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहेंगे। एनाटॉमी से संबंधित आपके देखिए यहाँ पर देख सकते हैं आप सारे टॉपिक्स रहने वाले हैं। रिप्रोडक्शन इन प्लांट से संबंधित आपके सारे टॉपिक्स इसमें रहने वाले हैं, देखिए देख सकते हैं यहाँ पर। यहाँ पर वाटर रिलेशन से संबंधित ये देखिए टॉपिक यहाँ पर प्लांट न्यूट्रिशन से संबंधित आपके इसमें प्रश्न बनेंगे।
फोटोसिंथेसिस इन रेस्पिरेशन से संबंधित आपके इसमें प्रश्न आएंगे। प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से संबंधित आएंगे। एनिमल डेवलपमेंट बायोलॉजी से संबंधित आएंगे। इसमें फिजियोलॉजी से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहेंगे। इकोनॉमी जूलॉजी इसमें आपकी रहेगी। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से संबंधित आपके इसमें प्रश्न बनेंगे, टॉपिक्स रहने वाले हैं। मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहने वाले हैं, देखिए देख सकते हैं आप यहाँ पर। इसके अलावा स्टेट ऑफ मैटर से संबंधित आपके इसमें प्रश्न रहने वाले हैं। इसके अलावा देखिए दोस्तों बात कर लेते हैं आगे, जीरो ग्रुप एलिमेंट्स से संबंधित आपके इसमें क्वेश्चन रहेंगे। मेटल एंड मेट्यूलरी से संबंधित आपके इसमें प्रश्न बनने वाले हैं। केमिकल काइंड काइनेटिक्स से संबंधित आपके इसमें टॉपिक्स रहने वाले हैं। सॉल्यूशन से संबंधित रहने वाले हैं। इलेक्ट्री केमिस्ट्री से संबंधित इसमें आपके टॉपिक रहने वाले हैं। सरफेस केमिस्ट्री से संबंधित आपके इसमें प्रश्न बनेंगे। रिएक्शन मैकेनिज्म से आपके से संबंधित आपके इसमें प्रश्न रहने वाले हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पर स्पेक् स्पेक्ट्रोस्कोपी टेक्निक्स से संबंधित आपके इसमें क्वेश्चन रहेंगे। बायो इंट्रोगेनेटिक्स केमिस्ट्री से संबंधित आपके क्वेश्चन रहेंगे। बायो मॉलिक्यूल से संबंधित रहेंगे। पॉलीमर से संबंधित रहेंगे। केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ से संबंधित इसमें टॉपिक रहेंगे आपके। मैकेनिज्म से संबंधित इसमें आपके क्वेश्चन। इसके अलावा देखिए क्लासिकल इलेक्ट्रोमैकेनिज्म से संबंधित इसमें क्वेश्चन बनेंगे। वेव ऑप्टिक्स से संबंधित बनेंगे। इसमें थर्मल एंड स्टैटिकल फिजिक्स से संबंधित इसमें आपके प्रश्न रहने वाले हैं। क्वांटम मैकेनिज्म से संबंधित इसमें क्वेश्चन बनेंगे। मॉडर्न फिजिक्स से संबंधित आपके इसमें टॉपिक रहने वाले हैं। पार्ट थर्ड में देख लेते हैं यहाँ पर टीचिंग मेथड में आपका क्या रहने वाला है। तो देखिए यहाँ पर ये सारा इसमें दे रखा है। पार्ट थर्ड में टीचिंग मेथड में आपके क्या क्या टॉपिक रहने वाले हैं, देखिए दोस्तों देख सकते हैं आप।
तो यहीं पर हमारा वीडियो समाप्त होता है। तो दोस्तों सभी सब्जेक्ट के सिलेबस मैंने आपको डिटेल में बता दिया है, तो जिस भी सब्जेक्ट में आपने फॉर्म भरा है उसी सब्जेक्ट को आप इजीली यहाँ पर डिटेल में देख सकते हैं। और क्लास टाइम आपका अपना चैनल है तो सब्सक्राइब जरूर करें, पास में ही बेल आइकन है उसे प्रेस कर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि भर्तियों से रिलेटेड सभी अपडेट्स आपको मिल सके। ओके दोस्तों, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।